असामलेकुम दिस इस कासम मिलिया सेथ वेलकुम टू एनम असूचियट्स प्रप्रप्रिट वर आज है मुझूद हैं लेक सीटी के सेक्टर M7B में और आपके लिए बहुत ही खुबसूरत पांच मॉलेकर घर लेकर रहे हैं आएं आपको सबसे पहले इसकी फ्रंट गैरिज बहुत अच्छा कुला गैरिज जिसमें इजी ली आप एक सेडान कार खड़ी कर सकते हैं उपर फॉल्सी लिंग की यह बहुत ही बीटिफुल और में एंट्रेंस में टाइल वर्क किया गया है बहुत ही खुबसूरत जैसा कि आप देख सकते हैं बोड़न गर की एंट्रेंस की बात की जाएं तो तीन एंट्रेंस है वाइट सैट से जो इंट्रेंस है और प्रमेंग के इंट्रेंस है और लेट대 लेके चलते हैं साथ से पहले गर के बात की जाएं तो बुडन पैनल यूज़ किया गया है एप्लस क्वालिटी के और फॉट क्वालिटी दोर एंडर यूज़ की गया है द्वाइंग और टीवी इस घर का कमाइंड है बहुत ही बुबसूरत घर है जैसा कि आप देख सकते हैं काफी अच्छी फॉल सीलिंग कीगी है फैंड लगाया गया है वाल लेंप्स लगाया गया है इधर वाल्पेपर डिजाइन यूज़ किया गया है सेम यही वाल्पेपर डिजाइन टीवी लाँज में यूज़ किया गया है और इसके पर सेरैमिक बाउंडरी बनाई की जाए सामने आपको एक मीडिया वाल मिल जाती है बहुत ही खवबसुरत साथ यहापको konsole मिल जाता है बुड़न कनसोल और बहुत ही खवबसुरत fall ceiling मिल जाती है delleन अर्गेन आपको अज़ने स्फेर के स्टोरेजरीय मिल जाता है अब बेरकुल इसके साथ आपको पाउडर रूम मिल जाता है पाउडर रूम के साथ ही किचेन एरिया है बहुत लिक अबसुरत प्लैक, क्रे, कोल्डन एंड वाइट कलर के कलर कॉमिनेशन भिसकर के किचेन बनाए गया है काफी अच्छी कबर्ड डॉस बनाए गये हैं, ओएंजी के हुड़ इंस्टोब इंस्टॉल किये गये हैं काफी एक्सेसिफ स्टॉरिज पेज़ है और इधर आप अपना फ्रिजब रख सकते हैं और वेको साथ ही आपको बैक एरिया बैक गली के एकसेस मिल जाता है जिज़र आप गीजर एंड मेशीन लगा सकते हैं बिल्कुल इसके एडजेस्टेंट किचिन के लेब साइट के आपको फर्स बेडरूम मिल जाता है टाइल्स की बात की जाए तो एप्लस क्वालिटी की टाइल्स लगाए गही हैं काफी खुब्सूरत बैडरूम्स वाडरोब्स और उपको काफी खुब्सूरत फॉल सीलिंग ब्लू कलर का इसमेल है लीडी लाइट जो बहुत खुब्सूरत चेट दे रही है सामने आपको मीडिया वाल मिल जाती है बैडरूम की जिसके सेरैमिक बाउंडरी की गई है और साथ ही आपको वाश्रूम मिल जाता है वाश्रूम की असेसरी की बात की जाए तो अलफैसल की असेसरी और फिटिंग्स यूज़ की गई है बहुत ही खुब से रूद फुली टाइंड वाश्रूम फर्स्ट लोगी तरफ जाए सबसे पहले आपको मार्बल स्टेकेश मिल जाता है साथ ही सेफटी प्रोटेक्टिव ग्रेल मिल जाती है अग बिल्कुल लेफ साइड पे आपको किचिन मिल जाता है प्रेक्ड साइड और बिल्कुल इसे साथ ही आपको बेड्रों मिल जाता है सामने मेडिया वाल के लिए केबल किनेक्शन मिल जाता है बहुत ही गबसरत वाल लें जाते है और इस तरफ आपको बहुत ही घुपसरूद तेन खिर्किया है विद सेफ्टी प्रोटेक्टिव ग्रेल मिल जाती है फॉर पासिंग ट्रू अफ लाइड साथ ही आपको गॉश्रूम मिल जाता है फुली टाइल वाश्रूम विद अलफेसल फिटिंग्स इसके साथ ही आपको टीवी लाउज मिल जाता है टीवी लाउज में आपको मीडिया वाल मिल जाती है कंसोल मिल जाता है और उपर ओपन एरिया मिल जाता है जिसके तरू लाइट पास्टिव होती है और काफी रोशन लगता है कि टीवी लाउज चे कि अच ओरौक की बात की जाए तर सावने आपको अगें किड़के मिल जाती है बहुत ही गुपसरद है इदर राइट चाइट शे आप छिक को एकस्च कर सकते हैं अगर इसके साथ आपको एक बहुत ही बश्रूम एरिया मिल जाता है इदर आपको वाइडरोब एरिया सेपरेट है, ओपर से लाइट पास्टू और आपको बहुत ही बश्रूम एरिया मिल जाता है आगे चलते जाएं इस घर के सेकंड फ्लोर की तरफ तरफ तो अगेन मार्बल स्टेल केस सेफ्टी प्रोटेक्टिव क्रेल इधर आपको स्टोर रूम एरिया मिल जाता है यहां पर इसको सबन कोडर बना सकते हैं इधर आपको वाश्रूम मिल जाता है फुली मार्बल बिल्कुल इसके साथ ही आपको छट मिल जाती है इसके आप देख सकते हैं बहुत ही घुपसूरत छट फुली मार्बल चट इस घर की लोकेशन की बात की जाए तो यह M7D में लोकेटिड है बहुत ही घुपसूरत स्पैनिश टाइप गार आपको हमारी वीडि जाएप जरू कीजियेगा, Allah Hafiz